हेलो दोस्तों, welcome to main point study. I hope आप सारे के सारे ठीक हो। तो आज हम करने वाले हैं चैप्टर नंबर वन class 11 की Political Science का, जिसका नाम है जी Constitution Why and How, और हम करने वाले हैं जिसके Most Important Question. ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पहली बात तो मैं ये बता दूं कि सारे के सारे क्वेश्चन जो भी इस pdf के अंदर दे रखे हैं ना, वो सारे के सारे पीवाईक्यूज है। एंड I hope ये बात आपको पता हो कि आपके class 11 का जो एग्जाम होने वाला है उसके अंदर सबसे ज़्यादा वेटेज जो है वो इसी चैप्टर की, यानी सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आपको इसी चैप्टर के अंदर से देखने के लिए मिलेंगे, चैप्टर नंबर वन से। तो इसको अच्छे से करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ओके। और हाँ, एग्जाम में क्वेश्चन की लैंग्वेज चेंज आती है, तो इसलिए मैंने देखो अलग-अलग तरीके से लिखवा रखे हैं क्वेश्चन। और बेसिकली वीडियो के अंदर अभी मैं जब प-, करवाना शुरू करूंगा तो मैं आपको ये भी बताऊंगा कि इसके अलावा भी ये क्वेश्चन किस और तरीके से पूछा जा सकता है। जैसे कि देखो, why do we need constitution and function of constitution. अगर किसी बच्चे ने नहीं पढ़ा होगा तो उसे लग रहा होगा कि दोनों क्वेश्चन अलग-अलग है, बट दोनों क्वेश्चन सेम ही है, ठीक है। और आप ये भी देख रहे हो कि यहाँ पर मैंने है ना नोट्स के स्क्रीनशॉट लगाए हैं, तो यानी मैंने इस चैप्टर के नोट्स भी अपलोड कर दिए हैं, वो आप वेबसाइट से जाकर डाउनलोड कर सकते हो, हमारी Main Point Study की वेबसाइट से जाकर डाउनलोड कर सकते हो। चैप्टर नंबर वन के नोट्स दे रखे हैं, ऑल्दो बाकी चैप्टर के नोट्स नहीं है। और ये जो Most Important Question की pdf है जो कि आप ये देख रहे हो, ये जो है उसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। जैसे ही आप लिंक पे क्लिक करोगे ये पेज ओपन हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर आप ईमेल आईडी, फ़ोन नंबर डाल के आप मेक पेमेंट से करके प्रोसीड कर सकते हो, ठीक है। नोट्स नहीं है ये, नोट्स तो आप डायरेक्टली वेबसाइट से डाउनलोड कर लेना, है ना, वो एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। और अगर चार पांच बच्चे मिलकर अगर ये Most Important Question, क्योंकि आपको पता है इसमें से बाहर कुछ नहीं आना, ये बात उन बच्चों को पता होगी जो बच्चे बेसिकली हमारा, अ, भरत कुमार, अ, भरत खोरवाल वाले चैनल पे मैं आपको बता दूं, हमेशा एग्जाम खत्म होने के बाद लाइव लेता हूं, हर एक क्वेश्चन मैच करवा देता हूं। तो एग्जाम तो देखो इसी pdf के अंदर से बनेगा। अब वो अलग बात है कि आप इसको कितने अच्छे तरीके से करके जाते हो। चलो जी, तो क्वेश्चन शुरू कर देते हैं। तो अपने कुर्सियों की पेटी बांध लो और उड़ान शुरू करते हैं। तो पहला हमारा क्वेश्चन है कि what is constitution, why do we need constitution. चाहे इंपॉर्टेंस ऑफ Constitution पूछे, फंक्शन ऑफ Constitution पूछे, Why Constitution is necessary पूछे, या what is the role of Constitution पूछे in the building, uh, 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 in building a civil society. तो आंसर पूरा का पूरा यही लिखना है, ठीक है। सबसे पहले तो what is Constitution पे आ जाते हैं। Constitution क्या एक रिटर्न इंस्ट्रूमेंट, इंस्ट्रूमेंट है जिसके अंदर बेसिक प्रिंसिपल लिखे हुए हैं, कंट्री का लॉ ऑफ द नेशन लिखा हुआ है, स्टेट के लिए लॉ लिखे हुए हैं, सोशल ग्रुप के लॉज वगैरह लिखे हुए हैं, साथ में ये भी लिखा हुआ है कि गवर्नमेंट की क्या पावर और क्या ड्यूटीज, ड्यूटीज होगी, और ये हमारे लोगों को, पीपल को सर्टेन राइट्स भी गारंटी करता है। आप बोलोगे सर इतनी बड़ी डेफिनेशन क्यों? क्योंकि बच्चा अगर तीन नंबर में क्वेश्चन आ जाता है ना what is Constitution, तो सिर्फ आप ये नहीं लिख सकते कि एक रिटर्न इंस्ट्रूमेंट है जिसके अंदर रूल्स रेगुलेशन लिखे होते हैं, थोड़ा सा लिखना पड़ता है। मैंने वही बोला ना, आधे नंबर कटने की भी गुंजाइश नहीं छोड़ूंगा। तो इसलिए जो Constitution होता है एक रिटर्न इंस्ट्रूमेंट होता है जिसमें basic principle, law of the land लिखे होते हैं, स्टेट और सोशल ग्रुप लिखे होते हैं, गवर्नमेंट की पावर और ड्यूटीज लिखी होती है, और ये सर्टेन राइट्स भी गारंटी करता है लोगों को, ठीक है जी। अब आ जाते हैं हमारे नेक्स्ट वाले पार्ट पे इसी क्वेश्चन के कि why do we need constitution, important Importance of constitution and function of, अब देखो यहाँ पर मैंने फंक्शन भी लिखा है, फिर भी बच्चे देखो पिछले साल गलती करके आ गए, ठीक है, क्योंकि उन्होंने ऊपर ही देखा होगा कि सर ऊपर ये लिखा हुआ है कि इंपॉर्टेंस लिखा हुआ है, तो वो ही करके चले गए होंगे, है ना। तो इसलिए मैं कह रहा हूँ कि वीडियो देखना इंपॉर्टेंट है। चलो आ जाते हैं। तो why do we need constitution. तो पहला तो ये है कि हमारा जो Constitution है ना, वो हमें क्या प्रोवाइड करता है, वो हमें set of basic rule provide करता है जिससे मिनिमम कोऑर्डिनेशन बना रहे among the member of the society. हमारे इंडिया के अंदर बहुत सारे अलग अलग ग्रुप के लोग रहते हैं, अलग अलग रिलीजन, कल्चर, लैंग्वेज, एथनिसिटी, है ना, अलग अलग लोग रहते हैं। तो उनके बीच में मिनिमम कोऑर्डिनेशन होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और मिनिमम कोऑर्डिनेशन कब होगा, जब वो सेम रूल को मानेंगे। तो Constitution हमें वो सेम रूल प्रोवाइड करता है जो सब लोग मानते हैं, जिससे उनके बीच में मिनिमम कोऑर्डिनेशन बना रहे। आप रेड लाइट पे रुकते हो और जो सामने ग्रीन लाइन हो रही होती है वो चलते हैं, बिल्कुल वो बिना देखे चलने चलने लग जाते हैं, मतलब इतना वो फोकस करके नहीं करते। क्यों? क्योंकि उनको पता है कि रेड लाइट हो रखी है सामने से, वो लोग रुके हुए होंगे, ठीक है। यही तो मिनिमम कोऑर्डिनेशन है। ओके, चलो जी नेक्स्ट वाले पॉइंट पे आते हैं कि बेसिकली हमारा Constitution हमें ये भी बताता है कि सोसाइटी के अंदर डिसीजन लेने की पावर, पहली चलो पहले ये वाला पॉइंट बता देता हूँ कि ये क्या करता है कि हमारा हमारा जो हमारा Constitution है वो गवर्नमेंट की पावर पे लिमिट भी लगाता है। गवर्नमेंट की पावर पे लिमिट लगाता है, यानी ये हमारा जो Constitution है वो ये बताता है कि लोगों के राइट्स क्या होंगे और साथ में गवर्नमेंट की पावर पे लिमिट लगाता है। इसका मतलब है वो गवर्नमेंट को भी कुछ चीज़ें करने से रोकता है। जैसे कि आपको पता है फंडामेंटल राइट्स होते हैं हमारे, राइट टू फ्रीडम, हमें हम कहीं भी जा सकते हैं, कुछ भी पहन सकते हैं, है ना। अब गवर्नमेंट हमें ये काम करने से रोक नहीं सकती, ठीक है। और क्यों नहीं रोक सकती? क्योंकि हमारे Constitution में लिखा है कि जी हम कहीं भी जा सकते हैं, कहीं भी रह सकते हैं, कहीं भी जी सकते हैं, है ना, तो कहीं कुछ भी पहन सकते हैं। तो ये क्या है, ये भी हमारा Constitution का काम है कि वो लोगों गवर्नमेंट की पावर पे लिमिट लगाता है और लोगों को उनके राइट्स के बारे में बताता है, ठीक है। तीसरा है बेसिकली हमारा Constitution ये भी बताता है कि who will who will have the power and responsibility, ठीक है, to take the important decision. अब मैं अगर आपसे पूछूं कि जो क्रिमिनल है उनको पकड़ने की जो पावर होती है, वो रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, वो किसकी होती है? आप क्या बोलोगे? पुलिस की होती है, है ना। ये कहाँ लिखा हुआ है? ये बेसिकली Constitution में सबकी पावर डिसाइड है। अगर मैं आपसे बोलूं क्या हमारे प्राइम मिनिस्टर किसी को, किसी भी क्रिमिनल भी क्यों ना हो, उसको पकड़ के क्या खुद गोली मार सकते हैं? द आंसर इज नो, क्योंकि ना उनकी वो पावर है ना उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो, समझ गए? तो हमारा Constitution ही बताता है कि किसके पास क्या पावर होगी, रिस्पॉन्सिबिलिटी हुई। आप एक बात नोटिस कर रहे होगे कि मैं थोड़ा सा ज़्यादा एक्सप्लेन कर रहा हूँ, क्योंकि भाई एक्सप्लेन करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तभी आप एग्जाम में थोड़ा बहुत अच्छे से लिख पाओगे, ठीक है। नेक्स्ट है कि Constitution, अगर आपको लग रहा है कि मैं ज़्यादा एक्सप्लेन कर सकता कर रहा हूँ तो आप टू एक्स करके भी देख लो, बट स्किप नहीं होना चाहिए कोई भी पार्ट, ठीक है। नेक्स्ट है कि constitution enable the government to fulfil the aspiration of the society to create a condition of a just society. Basically हमारा Constitution पावर प्रोवाइड करता है गवर्नमेंट को ताकि वो एक बढ़िया सोसाइटी बना सके, एक जस्ट सोसाइटी बना सके। जैसे कि अब देखो गवर्नमेंट क्या करती है, अपने पुलिस वालों को पावर देती है कि अगर कोई गलत व्यक्ति है तो उसका एनकाउंटर कर दो, है ना? क्या क्या हमारा क्या गवर्नमेंट ऐसा कर सकती है, पुलिस वालों को बोल सकती है, जो पुलिस ऑफिसर है उनको बोल सकती है कि जो गलत लोग हैं उनको एनकाउंटर करो या उनको पकड़ के लाओ, जेल में डालो, उनको बोल सकती है, बोल सकती है, है ना? और उनको ये पावर कौन देता है? हमारा Constitution देता है। Constitution गवर्नमेंट को ये पावर देता है कि वो कुछ ऐसे स्टेप ले सकती है जिससे सोसाइटी जो है वो एक जस्ट सोसाइटी बने और बेसिकली वहाँ पर सबका भला हो। ओके, नेक्स्ट है हमारा Constitution हमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ देता है कि वो हमें फंडामेंटल आइडेंटिटी प्रोवाइड करता है। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है कि वो हमें एज अ इंडियन एक आइडेंटिटी प्रोवाइड करता है। सर इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है अभी अगर मैं पूछूं हु आर यू, अगर किसी दूसरी कंट्री में जाते हो आप और कोई बंदा पूछता है आपसे हु आर यू, तो आप पहले अपना नाम बताओगे फिर अपने देश का नाम बताओगे, ठीक है। अब आप बोलोगे सर जो इंडिया में रहता है क्या वो सारे इंडियन होते हैं? नहीं। अगर मान लो कोई बंदा दूसरी कंट्री से इंडिया के अंदर घूमने आया तो आप उसको इंडियन थोड़ा ना कहोगे, वो तो फॉरनर हो गया। और मान लो किसी देश के अंदर लड़ाई चल रही है, जैसे अफगानिस्तान के अंदर बहुत सारे हमारे लोग आए थे, है ना, तालिबा तालिबान का शासन चल रहा था, है ना, रूल चल रहा था वहाँ पर, ओके, तो वहाँ से बहुत सारे लोग भारत के अंदर आए थे, तो क्या वो इंडियन सिटीजन है? नहीं, वो रिफ्यूजी है, ठीक है। तो आप ये मत समझना कि इंडिया के अंदर जो सारे लोग रहते हैं वो आ, आ, सारे के सारे सिटीजन हैं, नहीं, कुछ फॉरेनर होते हैं, कुछ रिफ्यूजी होते हैं, कुछ इलीगल भी होते हैं। जैसे कि आपको पता है बहुत सारे जो रोहिंग्याज है वो पहले म्यांमार पास कर पार करके बांग्लादेश आते हैं, बांग्लादेश से फिर इंडिया, ठीक है। चलो नेक्स्ट वाले क्वेश्चन पे आ जाते हैं कि why is the Indian constitution called a borrowed constitution. यानी आ, मैं इसका पहले सेकंड पढ़ लेता हूँ फिर मैं आपको बताऊंगा कि Indian constitution is like the bouquet which contain the flower of all the country, explain and which provision has been taken from the constitution of the different country. मैं आपको बता दूं इंडिया का Constitution एक ऐसा Constitution है जिसमें अलग अलग कंट्री के Constitution से कोई ना कोई चीज़ ली गई है, है ना, बहुत सारी चीज़ें अलग अलग Constitution से ली गई है, इसलिए हमारे Constitution को बोरोड Constitution भी कहा जाता है और बोला जाता है कि हमारा Constitution एक गुलदस्ता है, एक बुके है जिसके अंदर बहुत सारे अलग अलग कंट्री के फ्लावर है, यानी अलग अलग कंट्री के प्रोविजन लिए गए हैं, रूल्स लिए गए हैं हमारे Constitution के अंदर। अब किन किन कंट्री से क्या क्या रूल लिए गए हैं, अगर मान लो एक क्वेश्चन आता है कि Indian Constitution को बोरोड Constitution क्यों कहा जाता है, पता चली गया Indian Constitution को बोरोड Constitution इसलिए कहा जाता है क्योंकि उसमें अलग अलग कंट्री के जो प्रोविजन है उसको हमने अपने कंट्री के Constitution के अंदर डाला है। और हाँ, हमने ऐसे नहीं कि आंख बंद करके डाल लिया, हमने तब डाला है जब हमें लगा कि हाँ वो जो रूल है वो हमारी जो कंडीशन है उस पर भी फिट बैठता है, तब भी हम तभी हमने उस पर डाला। जैसे काले गोरे का भेदभाव हमें लगा नहीं, हमारे इंडिया में काले गोरे का क्या, पूरे सारे काले हम तो, है ना, काले भी है गोरे, मतलब ऐसा भेदभाव वैसा नहीं है जैसे साउथ अफ्रीका में होता था, तो हमने वो नहीं लिया काले गोरे का, बाकी चीज़ें ली, है ना। चलो तो अब आ जाते हैं सोर्सेज ऑफ Indian Constitution क्या क्या है। सबसे पहले हमने ब्रिटिश Constitution से क्या लिया, ब्रिटिश Constitution से सबसे पहले चीज़ ली हमने first past the post system. आगे ये चीज़ आएगी, first past the post system एक election का मेथड है, अभी हम आगे इसके बारे में बात करेंगे। तो जो इंडिया में election का सिस्टम है ना वो हमने ब्रिटिश Constitution से लिया है। दूसरा पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट, ये तो पता ही होगा इंडिया में पार्लियामेंट है, है ना, तो parliamentary parliamentary form of government भी हमने ब्रिटिश Constitution से ली है। और बेसिकली उसको लेने का रीज़न भी यही था क्योंकि हमें उसका एक्सपीरियंस था।
ठीक है, क्योंकि ब्रिटिश हमारे पे रूल किया था ब्रिटिश ने, तो हमें वो पार्लियामेंट्री रूल से ही चलते थे, हमें उसका थोड़ा बहुत अंदाज़ा था, इसलिए हमने basically parliamentary form of government को अडॉप्ट किया। दूसरा है rule by law and the idea of rule by law, कैसे चलता है रूल वगैरह, लॉ मेकिंग प्रोसीजर, कानून कैसे बनाना है, और institution of the speaker and his and her role. Basically जो स्पीकर होता है ना लोकसभा और राज्यसभा का, है ना, तो उनकी पावर वगैरह, उनकी रोल वगैरह, ये सारे के सारे भी हमने ब्रिटिश Constitution से लिया है। यूनाइटेड स्टेट के Constitution से क्या लिया है? Fundamental rights, six fundamental right है ना हमारे, अभी आगे नीचे और पढ़ेंगे कि कौन कौन से फंडामेंटल राइट में क्या क्या है। नेक्स्ट है power of judicial review and independence of judiciary. आपको पता है ना तीन होते हैं गवर्नमेंट के, तीन ऑर्गन होते हैं, कौन कौन से? legislature, executive और जुडिशरी। legislature का काम होता है लॉ बनाना, इसमें क्या आती है? पार्लियामेंट, यानी हिंदी में बोले तो संसद आती है, ठीक है। executive क्या होती है? बेसिकली वो एजेंसी होती है, वो इंस्टीट्यूशन होता है, वो ऑर्गन होता है गवर्नमेंट का जो कि रूल को एग्जीक्यूट करता है। इसमें कौन आते हैं? इसमें आता है I S, I P S, ठीक है। जुडिशरी का मतलब कोर्ट वगैरह हो गए, ये बात आई होप आपको पता चल गई हो। अब क्वेश्चन ये तो समझ आ गया, अ, अच्छा जुडिशरी का मतलब समझ आ गया ना। जुडिशरी का इंडिपेंडेंट होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, और जुडिशरी इंडिपेंडेंट कैसे होगा, ये सारी की सारी चीज़ें हमने यूएस के Constitution से ली है। एक वर्ड और बता देता हूँ, जुडिशियल रिव्यू, ऑल दो आगे आएगा। जुडिशियल रिव्यू का मतलब क्या होता है कि बेसिकली हमारे Constitution में ये बोला गया है कि मान लो अगर legislature, आपको पता है ना legislature का काम होता है लॉ बनाना, अगर legislature कोई गलत कानून बना दे तो जो जुडिशरी होती है ना, जो हमारे जज होते हैं, वो चाहे तो उस उस रूल पे, उस एक्ट पे रोक लगा सकते हैं, उसको रिव्यू के लिए भेज सकते हैं कि जी उसको दोबारा देखो, हमें इसमें ना गलती लग रही है Constitution के अकॉर्डिंग, ये जो रूल आपने बनाया है सही नहीं है, ये जो एक्ट आपने पारित किया है सही नहीं है, ठीक है। बाकी जो directive principle of state policy है, मैं बताऊंगा आगे क्या होता है, वो भी हमने आयरिश Constitution से लिया है, क्योंकि अभी नीचे वाले टॉपिक में नेक्स्ट वाले चैप्टर के जब हम देखेंगे तो उसमें आएगा। फ्रेंच Constitution से हमने क्या लिया है, the principle of liberty, equality और फ्रेटर्निटी, क्लास नाइन में भी पढ़ा था आपने। और कैनेडियन Constitution से हमने क्या लिया है, quasi federal form of government. आपको पता है इंडिया में quasi federal form of government का मतलब क्या होता है, जैसे कि आपको पता है इंडिया में सेंट्रल गवर्नमेंट भी है, स्टेट गवर्नमेंट भी है। मैं पूछूं इन दोनों में से पावर कौन, पावरफुल कौन है, तो आप क्या बोलोगे, सेंट्रल गवर्नमेंट ज़्यादा पावरफुल है। तो ये चीज़ वाला सिस्टम भी हमने कैनेडियन Constitution से लिया है। और the idea of residuary power भी, रेजिडुअरी पावर का मतलब क्या होता है, वो चीज़ें जब 1947 में हमारा Constitution बन रहा था ना, तो उस टाइम में ना बहुत सारे ऐसे टॉपिक थे जिन पे सिर्फ सेंट्रल गवर्नमेंट रूल बना सकती थी, जिनको हम कहते थे यूनियन लिस्ट। ऐसे बहुत सारे टॉपिक थे जिस पे स्टेट गवर्नमेंट रूल बना सकती थी, उसको कहते थे हम स्टेट लिस्ट। <coughs> ऐसे बहुत सारे टॉपिक थे जिन पे स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट दोनों रूल बना सकती थी, उनको कहते थे कॉन्करेंट लिस्ट, ठीक है। अब एक चौथी लिस्ट भी हमने बाद में ऐड करी है जिसको कहते हैं रेजिडुअरी लिस्ट। रेजिडुअरी लिस्ट का मतलब क्या होता है, वो चीज़ें जो 1947 के टाइम में नहीं थी बट आज है, और आज उस पर रूल बनाना इंपॉर्टेंट है। जैसे साइबर क्राइम, इंटरनेट नहीं था, इंटरनेट फ्रॉड है ना, बैंकिंग फ्रॉड, ये सारी चीज़ें 1947 में नहीं थी बट आज है। इसीलिए वो चीज़ें हमने जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, तो ये सारी की सारी चीज़ों के जो लॉ है वो रेजिडुअरी पावर के अंदर आते हैं, और इस पर रूल कौन बना सकती है, सेंट्रल गवर्नमेंट। एक मार्क्स में भी क्वेश्चन आ सकता है कि कौन रूल बनाती है हमारे रेजिडुअरी पावर पे, तो वो है सेंट्रल गवर्नमेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं कि why the Indian constitution is called a successful constitution. चलो इसके तीन रीजन है कि इंडिया का Constitution को सक्सेसफुल Constitution क्यों कहा जाता है। पहला है मोड ऑफ प्रोमलगेशन, ठीक है, दूसरा है हमारा सब्सटेंसिव प्रोविजन और तीसरा है हमारा बैलेंस इंस्टीट्यूशनल डिजाइन। अब इन तीनों का मतलब बता देता हूँ, ध्यान से सुनना। पहला है कि इंडिया के Constitution को मोड ऑफ प्रोमलगेशन का मतलब है कि आपका Constitution कैसे आया है, कैसे आया है। मेरे कहने का मतलब पूरे वर्ल्ड में जो है वो तीन कंट्री के Constitution सक्सेसफुल माने जाते हैं, इंडिया, यूएसए और साउथ अफ्रीका। अब सर इनका Constitution जो है साउथ अफ्रीका का वो क्यों सक्सेसफुल माना जाता है इन तीन कंट्री का? तो इंडिया, साउथ अफ्रीका और यूएसए का Constitution इसलिए सक्सेसफुल माना जाता है क्योंकि ये तीनों के तीनों Constitution जो हैं वो आज़ादी की लड़ाई के बाद बने हैं। इंडिया ब्रिटिश से साथ, यूएसए सिविल, सिविल वॉर के बाद, और साउथ अफ्रीका के अंदर भी काले गोरे के बाद जो सरकार थी, वाइट जो गवर्नमेंट थी, उसके बाद ही बेसिकली यहाँ पर जो है वो Constitution बना है। तो उस कंट्री का Constitution सक्सेसफुल Constitution माना जाता है जो आज़ादी की लड़ाई के बाद बना हो और जिसको ऐसे लोगों ने बनाया हो जिसकी लोग एक्चुअल में रिस्पेक्ट करते हो। इंडिया का Constitution ऐसे लोगों ने बनाया है, है ना, भीमराव अंबेडकर, जवाहरलाल नेहरू, है ना, हमारे आ, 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 क्या कहते हैं, सरदार वल्लभ भाई पटेल हो गए हमारे, है ना, तो ये सारे के सारे शामिल थे उस टाइम। ओके, ये तो पहला हो गया। दूसरा रीज़न क्या है जी, सब्सटेंसिव प्रोविजन। अब इसका मतलब क्या है, उस कंट्री का Constitution सक्सेसफुल माना जाता है जो Constitution अपने, अपने देश के हर एक बंदे को कोई ना कोई रीज़न दे जिससे वो उसकी रिस्पेक्ट करे। मेरे कहने का मतलब यह है कि उस कंट्री का Constitution सक्सेसफुल Constitution माना जाता है जो सबको आगे लेकर चले, सबको साथ में लेकर चले। मैं इसका एग्जांपल देता हूँ। इंडिया के अंदर पीएम कौन बन सकता है? क्या कोई पर्टिकुलर रिलीजन का बन सकता है, पर्टिकुलर जाति का बन सकता है, पर्टिकुलर रेस का बन सकता है, पर्टिकुलर स्टेट का बन सकता है? नहीं, इंडिया का पीएम कोई भी बन सकता है। तो यानी हमारे इंडिया का Constitution जो है वो हर बंदे को एक वो प्रोवाइड करता है, प्रोविजन प्रोवाइड करता है कि कोई भी बन सकता है, है ना। बट ऐसा सब कंट्री में नहीं होता। जैसे कि पड़ोस में देख लो पाकिस्तान, है ना, उस कंट्री में बेसिकली जो नॉन मुस्लिम होते हैं वो पीएम की पोस्ट पे नहीं जा सकते और भी बहुत सारी जनरल आर्मी के पोस्ट पे भी नहीं जा सकते। तो ये क्या है, डिस्क्रिमिनेशन है। यानी वहाँ का Constitution अच्छा Constitution नहीं है, बट हमारा Constitution अच्छा है क्योंकि हमारे Constitution में सबको राइट दिया गया है, हर एक सोसाइटी के सेक्शन को राइट दिया गया है, ठीक है। नेक्स्ट है कि बैलेंस इंस्टीट्यूशनल डिजाइन। इसका क्या मतलब है कि उस कंट्री का Constitution सक्सेसफुल माना जाता है जहां पर जो गवर्नमेंट के ऑर्गन हो ना तीनों, legislature, executive और जुडिशरी, उन तीनों के पास इक्वल पावर हो। और यही हमारे कंट्री के अंदर बैलेंस इंस्टीट्यूशनल डिजाइन है। और साथ ही में ये तीनों के तीनों है ना एक दूसरे पर नजर रखते हैं। जैसे अभी हमने ऊपर पढ़ा था, एक वर्ड पढ़ा था जुडिशियल रिव्यू, जहां मैंने आपको बताया था कि अगर legislature कोई गलत कानून बना दे तो उस पर रोक लगाने का काम किसका होता है, जुडिशरी का। और ऐसे अगर जुडिशरी का भी कोई गलत काम करती है तो legislature भी रोकता है, अगर और जुडिशरी executive, मतलब तीनों एक दूसरे पे नजर रखते रहते हैं। तो यही तो एक कंट्री के Constitution को सक्सेसफुल बनाता रहता है, ताकि तीनों एक दूसरे के चेक में रहे, ठीक है।
चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि what is the composition of constituent assembly. Constituent assembly के बारे में बताओ, और कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली कैसे कंपोज हुआ था और कौन सी कमेटी थी ब्रिटिश कैबिनेट की जिसने बेसिकली, अ, कंपोज किया था, Constitution को बनाने की बात करी थी। पहले तो मैं ये बता देता हूँ आपको, जो डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा है ना वो बता देता हूँ, उसके बाद मैं आपको पूरा कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के बारे में बताऊंगा। पहले बात तो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली क्या होता है, जिन लोगों ने हमारे इंडिया का Constitution बनाया ना, उन लोगों के ग्रुप को हम कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली कहते हैं, ठीक है। हमारा Constitution बनना स्टार्ट हुआ था 9 दिसंबर 1946 को, ये बात याद रखना, ठीक है। हमारे Constitution जब बन रहा था तो उसमें 389 मेंबर थे, ठीक है। 389 में से 292, 93 और 4, 292 बेसिकली ब्रिटिश इंडिया से थे, वो एरिया जिस पे ब्रिटिश ने रूल किया था वहां से थे। 93 बंदे हमारे, अ, रजवाड़ों में से थे, राजा रानी का जो प्रिंसली स्टेट होता है ना, इंग्लिश में जिसे हम प्रिंसली स्टेट बोलते हैं। एक तो मैं हिंदी में भी अपलोड करता हूँ ना, हिंदी मीडियम वाले बच्चों के लिए भी, तो कभी कभार हिंदी में टर्म ऑन ऑल, अ, मतलब जो टर्म्स है वो निकल जाते हैं, और जब मैं हिंदी में अपलोड करता हूँ तो इंग्लिश में निकल जाते हैं। तो आप ऐसे कंफ्यूज मत हो ना, समझ पा रहे हो, मैं हिंदी इंग्लिश में भी बताता रहूँगा, ठीक है, टे-, टेंशन मत लेना। दोनों में ही, अ, अगर मेरे मुँह से हिंदी में निकल गया तो मैं इसको करेक्ट करके इंग्लिश में भी बाद में बोलूँगा, टेंशन नहीं लेनी आपको, ठीक है। चलो, और चार जो है वो चीफ कमिश्नर एरिया मैं बता भी देता हूँ, दिल्ली हो गया, ठीक है, कुर्ग हो गया, बलूचिस्तान हो गया और अजमेर हो गया, ये चार इलाके थे, तो इनसे भी एक एक बंदे चुने गए हैं। तो ये टोटल 389 मेंबर थे जो हमारे चुने गए हैं, ओके। और हमारी जो पहली मीटिंग हुई थी 9 तारीख को हुई थी, दूसरी मीटिंग 11, तीसरी मीटिंग 13, और हमारी जो लास्ट मीटिंग हुई थी वो 26, अ, नवंबर 1949 को हुई थी, और इसी दिन हमारा को-, 1949 बोला, और आप देखो 1946, यस, हमारा Constitution जो है वो 1946 में बनना शुरू हुआ था, ओके। अब क्वेश्चन वही आ जाता है कि किस कमेटी ने बेसिकली बोला था कि इंडिया का Constitution जो है वो बनना चाहिए। तो मैं आपको बता दूं कि 1945 है ना, जुलाई के टाइम में ब्रिटेन के अंदर, क्योंकि ब्रिटिश ही हमारे पे रूल कर रहा था, वहाँ पर लेबर पार्टी थी, और लेबर पार्टी ने कि-, अ, एक, अ, कैबिनेट बनाई जिसको नाम दिया गया कै-, क्रिप्स मिशन, कैबिनेट मिशन नाम दिया गया था बेसिकली उसको, कैबिनेट मिशन याद रखना। तो कैबिनेट मिशन के कहने पे ही हमारा Constitution जो है वो बनना शुरू हुआ था। मेंबर वगैरह बता दिए मैंने आपको, और हमारी फर्स्ट मीटिंग बता दी, और हमारा Constitution जो है ना वो, अ, जो है वो हमारा Constitution कब, अ, अ, अडॉप्ट हुआ था, अडॉप्ट याद रखना, अडॉप्ट वर्ड MCQ भी आ सकता है। 26 नवंबर 1949 को हुआ था, और कब फोर्स में आया था, फोर्स में आया था, फोर्स में आया था हमारा Constitution 26 जनवरी 1950 को, ठीक है, क्लियर हो गया। ऐसी आपको एक, अ, इंटरेस्टिंग बात बता देता हूँ, 24 नवंबर को है ना, 24 जनवरी को, यानी हमारे इंडिपेंड, हमारे, अ, रिपब्लिक डे, रिपब्लिक डे मनाते हैं ना, रिपब्लिक डे से बिल्कुल 2 दिन पहले हमारा जो राष्ट्रगान है, नेशनल एंथम, और जो हमारा नेशनल सॉन्ग है वंदे मातरम, ये दोनों के दोनों हमारे, अ, Constitution में लिखे गए थे कि दोनों की रिस्पेक्ट करना इंपॉर्टेंट है। एक हमारा नेशनल सॉन्ग है, एक हमारा नेशनल एंथम है, ठीक है जी। कितने कितने लोग लिए गए थे ये हमने देख लिया। अब आ जाते हैं थोड़ा सा आगे, ये मैंने आपको बता दिया चीफ कमिश्नर एरिया। और हाँ, एक और बात, क्या स्टार्टिंग में जो 389 लोग थे, क्या एड में भी जब हमारी लास्ट मीटिंग हुई थी, है ना, कब हुई थी, 26 नवंबर को, इसमें डायरेक्टली वो लिखा हुआ है, 24 जनवरी लिखा हुआ है 1950, बट याद रखना हमारा Constitution जो है वो अडॉप्ट हुआ था 26 नवंबर को, ठीक है। तो जब 26 नवंबर 1949 को ये cabinet mission, British cabinet mission, ये कैबिनेट मिशन जिसे कहते हैं, मैं बता ही चुका हूँ, 26 नवंबर 1949 को जब हमारी मीटिंग हुई थी तब भी क्या 389 मेंबर थे? नहीं, एक्चुअल में 3 जून 1947 को ये कंफर्म हो चुका था कि जी पाकिस्तान बनेगा। तो इतने बेवकूफ़ तो हम है नहीं कि पाकिस्तान जो पाकिस्तानी है, मतलब जिनकी सोच ही गंद है, ठीक है, जो देश को तोड़ना चाहते थे उनको देश में रख के उनसे Constitution बनवाए, तो हमने उनको निकाल दिया। उन्होंने, हमने बोल दिया कि भाई अपने देश का Constitution बनाओ, यहाँ मत भटको। तो इसलिए हमने 3 जून 1947 को उनको बोल दिया कि आप अपनी कंट्री का देखो, हम अपनी कंट्री का देखेंगे। 3 जून 1947 को हमने निकाल दिया उनको, और उसके बाद हमारे 299 मेंबर रह गए, ठीक है। और एंड में जब सिग्नेचर करने की बारी आई ना, छब्बीस, चौबीस जनवरी को, 24 जनवरी याद है ना, जब नेशनल एंथम और वो बताया था नेशनल सॉन्ग, तो उस टाइम 284 लोग रह गए थे बस, यानी सिग्नेचर 284 लोगों ने किया, ये 15 लोग एबसेंट थे, है ना। तो अगर आपसे कभी बोले ना कि एबसेंट होना बुरी बात है, तो उनसे बोलना कि जिस टाइम Constitution पे साइन हो रहा था उस टाइम हमारे ये लोग जो एमपी हैं, जिन्हें हम कहते हैं मिनिस्टर कहते हैं, वो प्रेजेंट नहीं थे, तो फिर उनसे ही हमारी आदत लग रही है, है ना। <laughs> और मजाक कर रहा हूँ, बट स्कूल जाना इंपॉर्टेंट है, अटेंडेंस भी इंपॉर्टेंट है, मजाक में बोला है, ठीक है। चलो, और टोटल जो हमारी मीटिंग हुई है वो Constitution, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की 166 मीटिंग हुई है। ये भी MCQ में क्वेश्चन आएगा, Constitution कब अडॉप्ट हुआ और Constitution का फोर्स में हुई, ये भी MCQ आएगा। 2 साल 11 महीने 18 दिन लगे अपने Constitution को बनने में, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं कि what are the characteristic of Constitution या फीचर ऑफ Constitution अगर आपसे पूछे, हमारे Constitution के फीचर क्या है। सबसे पहले तो हमारे Constitution जो है वो एक रिजिड Constitution भी है, फ्लेक्सिबल भी। इसका मतलब क्या है कि हमारा Constitution जो है आसानी से कोई भी चेंज नहीं कर सकता, ठीक है, या आ, आसानी से कोई भी चेंज नहीं कर सकता, बट हाँ हमारे Constitution में अगर डेलिबरेटली बहुत ही ज़्यादा कुछ इंपॉर्टेंट रूल लाना हो तो लाया भी जा सकता है। मतलब हमारा Constitution रिजिड भी है, फ्लेक्सिबल भी है, और आप ये भी कह सकते हो कि रिजिड भी नहीं है और फ्लेक्सिबल भी नहीं है। आप बोल रहे हो सर क्या बोल रहे हो, मेरे कहने का मतलब है कि हमारा Constitution रिजिड है, कोई भी आसानी आप चाहो Constitution में चेंज नहीं ला सकते, बट अगर वो चेंज लाना बहुत इंपॉर्टेंट है तो चेंज आएगा ही आएगा, ठीक है। तो ये होती है एक रिजिड और Constitution फ्लेक्सिबल भी हमारा रिजिड भी है। जैसे बहुत सारी कंट्री के Constitution रिजिड है कि जी एक बार लिख दिया तो लिख दिया, उसके बाद एक वर्ड चेंज नहीं होगा, बट हमारे Constitution के साथ ऐसा नहीं है, रिजिड है बट अगर ज़रूरत पड़ती है तो चेंज भी होता है। नेक्स्ट है कि इंडिया का Constitution एक सेकुलर Constitution है, ये भी इंडिया के Constitution का एक फीचर है, ठीक है। जो गवर्नमेंट है वो रिलीजन के मामले में, स्टेट जो है वो रिलीजन के मामले में इंटरफेयर नहीं करता टिल रिलीजन के नाम पे कुछ गलत ना हो रहा हो। नेक्स्ट है कि और सब रिलीजन को इक्वल ट्रीट करता है, सबको प्रोटेक्शन इक्वल देता है, सपोर्ट इक्वल करता है। नेक्स्ट है कि सोर्स ऑफ Constitution, हमारा जो इंडिया का सोर्स, हमारा जो Constitution का पूरा सोर्स है ना वो लोगों से आता है, ठीक है। और हमारे Constitution में बहुत सारी चीज़ें आपको पता ही है, बोरोड Constitution है, बहुत सारे अलग अलग Constitution. आप ये भी लिख सकते हो, ये भी फीचर है कि बोरोड बोरोड Constitution है इंडिया का और हमने बहुत सारी चीज़ें अलग अलग कंट्री के Constitution से ली है। नेक्स्ट है कि फेडरल Constitution है इंडिया का, इसका मतलब है हमारी कंट्री में एक स्टेट गवर्नमेंट है, सेंट्रल गवर्नमेंट है, ये वाला सिस्टम है इंडिया के अंदर। सिंगल सिटीजनशिप है, सिंगल सिटीजनशिप का मतलब मैं आपको बता दूँ, आप बोलोगे सर सिंगल क्या मतलब, इंडिया ही है, मैं समझा देता हूँ आपको। पाकिस्तान, आप बोलोगे सर पाकिस्तान का एग्जाम्पल ही क्यों देते हो, अब बस यार अब क्या ही बताएँ, बस समझ जाओ है ना। तो चलो, पाकिस्तान मतलब ऐसी कंट्री है जहाँ पर आप पाकिस्तान के नागरिक भी रह सकते हो और यूएसए के नागरिक भी रह सकते हो, ठीक है। तो देशभक्ति के नाम पे उनके पास कुछ भी नहीं है, <laughs> सिंपल सीधी बात है। बट इंडिया में एक ही सिंगल सिटीजनशिप है, यानी अगर आप इंडिया के नागरिक हो तो इंडिया के नागरिक हो, अगर आपने यूएस के सिटीजनशिप ले ली तो आपको इंडिया की सिटीजनशिप सिटीजनशिप छोड़नी पड़ेगी, ठीक है, तब आप एनआरआई बन जाओगे, नॉन रेजिडेंशियल इंडियन। नेक्स्ट बात है कि इंडिया में यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइजी अट्ठारह प्लस सबको वोट डालने का राइट है। और मैं आपको बता दूं पहले है ना इक्कीस एज थी, बट 1989 में ये 18 कर दी है। ये भी नीचे क्वेश्चन आएगा, MCQ में भी आ सकता है, इसलिए मैंने आपको बता दिया। और दूसरी बात है, आप बोलोगे सर हर कंट्री में होता है, नहीं, बहुत सारी कंट्री ऐसी हुआ करती थी जहाँ पर वुमेन्स को वोटिंग राइट नहीं था। इंडिया में पहले दिन से ही वुमेन्स को वोटिंग राइट और सबको वोटिंग राइट्स दिया गया था, इक्कीस प्लस, फिर बाद में अट्ठारह हो गया, अब अट्ठारह है ना। पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है जो कि हमने यूएस से सॉरी ब्रिटेन से लिया था। और इंडिया का Constitution सबसे जो लास्ट है फीचर, वो इंडिया का Constitution सबसे बड़ा Constitution है और अभी तक इंडिया के Constitution में 105 चेंज आ चुके हैं, ठीक है, 105 अमेंडमेंट हो चुके हैं, चेंज हो चुके हैं। तो ये 2024 कर लेना और इसको 105 कर लेना, ठीक है, क्लियर हो गया आई होप आपको। चलो, और जब हमारा Constitution स्टार्टिंग में बना बना था तो ओरिजिनल Constitution में 395 आर्टिकल, 22 पार्ट्स और 12 शेड्यूल थे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन क्या होता है। चलो मैं आपको ईजी लैंग्वेज में समझाता हूँ ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन क्या होता है। बेसिकली जब हमारा Constitution बना था, मैंने आपको बताया था पहली मीटिंग 9 तारीख को हुई थी, दूसरी 11 दिसंबर को, और तीसरी मीटिंग जो हुई थी 13 दिसंबर को हुई थी। जब 13 दिसंबर को मीटिंग हुई ना, तो जवाहरलाल नेहरू आते हैं कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में और एक पेपर सामने रखते हैं लोगों के, और उस पर है ना हेडिंग लिखी होती है ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन। ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन का मतलब होता है कि हमारा Constitution कैसे चलेगा, क्या क्या हमारी Constitution की आइडियोलॉजी होगी, क्या क्या फिलोसफी होगी। ये वर्ड याद रखना, मैंने क्या बोला, फिलोसफी हमारे Constitution की क्या क्या होगी, ये बताता था वो ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन का पेज। और उस ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन के पेज को आज हम प्रियम्बल के नाम से जानते हैं। जो आप बुक उठाओगे ना अपनी, तो आपको एक पेज मिल जाएगा, उस पर सेकुलर, सोशलिस्ट है ना, जस्टिस, इक्वालिटी वगैरह वाले वर्ड लिखे होंगे। मैं आपको पिक्चर दिखा दूंगा, ठीक है, तो अभी नीचे आएगा तो मैं दिखा दूंगा आपको कि वो प्रियम्बल होता है, ठीक है। अच्छा, तो बेसिकली अब प्रियम्बल आप अगर डायरेक्टली लर्न करके जाओगे तो आपको मार्क्स नहीं मिलेंगे, एक्सप्लेन करना होता है, और मैंने आपके लिए पहले एक्सप्लेन कर दिया और बहुत छोटी लैंग्वेज में करा है, क्योंकि अगर आप बुक में देखो तो, तो बहुत ज़्यादा मिलेगा। तो पहला पॉइंट है कि इंडिया जो है उसमें क्या लिखा हुआ है, तो सब्जेक्टिव रेजोल्यूशन में पॉइंट क्या लिखे हुए थे, वही लिखे हुए हैं कि इंडिया जो होगा इंडिपेंडेंट होगा, सॉवरन होगा, रिपब्लिक होगा, ठीक है, अखंड होगा, आज़ाद होगा और गणतंत्र होगा।
ठीक है। सॉवरन का मतलब होता है कि उसकी, अ, फिक्स टेरिटरी होगी और वो किसी के अंडर कंट्रोल में काम नहीं करेगा, अपना इंडिपेंडेंट फैसला, एक्सटर्नल और इंटरनल फैसले वो इंडिया खुद ही लेगा, ठीक है। नेक्स्ट है कि इंडिया जो होगा वो यूनियन ऑफ स्टेट होगा और जो भी इंडिया के अंदर मिलना चाहता है वो पार्ट ऑफ यूनियन होगा, ठीक है। यही बात लिखी हुई है, थर्ड पॉइंट में भी यही बात लिखी हुई है। और ये भी लिखा हुआ है कि जो भी इंडिपेंडेंट यूनिट होगी ना, उनके पास अपनी अपनी पावर होगी। जैसे कि अलग-अलग स्टेट है हमारी, पंजाब, हरियाणा, यूपी, दिल्ली, इन सबके पास अपनी अपनी भी पावर होगी, ठीक है। आप बोलोगे सर दिल्ली स्टेट थोड़ी ना होता है, सर देखो गलती कर दिया आपने, एक बच्चे ने पकड़ ली थी, मतलब कह रहा कि सर आपने ये कैसे बोल दिया, अरे ठीक है भाई हो जाता है, वो फ्लो फ्लो में निकल जाता है। दिल्ली जो है वो एक स्टेट नहीं है, यूनियन टेरिटरी है, पता है ये बात मेरे को, ठीक है। और मैं बता भी चुका हूँ, वो बस बच्चे सेंटी हो जाते हैं क्योंकि मैं स्टेट में कभी कभार दिल्ली का एग्जाम्पल ले लेता हूँ क्योंकि दिल्ली में ही रहता हूँ मैं, तो इसकी वजह से ईजी करने के लिए, ठीक है। चलो, all power and the authority of the sovereign independent India is constitution, its constitution which flow from the people. यानी इंडिया का सारा का सारा काम जो होता है वो Constitution से चलता है और Constitution जो है वो लोगों से चलता है, सिंपल। क्योंकि अगर Constitution को देखो, Constitution सिर्फ एक बुक है, उसको जब तक लोग नहीं मानेंगे तब तक उसकी रिस्पेक्ट कैसे होगी। तो वही बात लिखा हुआ है कि Constitution को पावर एक्चुअली लोग ही देते हैं। नेक्स्ट है constitution ensure socio economic justice for all, यानी हमारा Constitution ये भी इंश्योर करेगा, जो हमारा Constitution बन रहा है वो इंश्योर करेगा कि सोशो इकोनॉमिक जस्टिस मिले सबको। यानी नाइनटीन फोर्टी सेवन, अ, फोर्टी सिक्स की बात कर रहा हूँ, जब Constitution में, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में जवाहरलाल नेहरू पेज लेकर आए थे, तब उन्होंने बोला कि हमारा Constitution ऐसा होगा जो सबके भले के लिए सोचे, सोशो इकोनॉमिक जस्टिस सबको प्रोवाइड करे, जो प्रोटेक्ट करे माइनॉरिटी को और अदर बैकवर्ड क्लासेस को, हमारे यूनिटी को इंश्योर करे और साथ में वर्ल्ड पीस के लिए काम करे। ऐसा Constitution अपन बनाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट वाले क्वेश्चन पे आते हैं कि व्हाट आर द, अच्छा एक बात आप और नोटिस कर रहे होगे कि जितने भी आंसर मैंने लिखे हैं ना, सारे के सारे है ना, सारे के सारे स्क्रीनशॉट है नोट्स के, ठीक है। और मैं आपको बता दूं, आप नोटिस करोगे कि चैप्टर नंबर 1 के कुछ ज़्यादा ही क्वेश्चन है, वो इसलिए है क्योंकि चैप्टर नंबर 1 सबसे ज़्यादा मार्क्स का आ रहा है, तो इसलिए जो चैप्टर नंबर 1 के जो क्वेश्चन है और जो नोट्स है, नोट्स के लिए तो मैं आपको बता दूं नीचे डिस्क्रिप्शन में आप चेक करोगे ना तो ये, अ, लिंक मिलेगा नोट्स का, चैप्टर नंबर 1 का, 2 का, जिनका भी मिले वो आप डाउनलोड कर सकते हो। ये चैप्टर नंबर 1 के नोट्स है, ठीक है। अ, पहले मैं इसको हटा देता हूँ, ठीक है। ये यहाँ पर आपको अपना, जस्ट अ सेकेंड, यहाँ पर आपको अपना ईमेल आईडी डालना है, यहाँ पर अपना फ़ोन नंबर डालना है, मेक पेमेंट पे करोगे, ठीक है, तो आप पेमेंट वगैरह करके आप नोट्स वगैरह डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। चलो, और दूसरी बात ये है कि, अ, ये सबसे ज़्यादा नंबर का चैप्टर आ रहा है, इसलिए इसके नोट्स वगैरह कर लेना, वो थोड़ा ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और जो ऐसा ही, अ, जो है वो आपका, अ, जो ये जो pdf है जिससे आप ये, अ, मैं वीडियो समझा रहा हूँ, वीडियो में समझा रहा हूँ, ये पूरी की पूरी pdf जितने भी सारे चैप्टर जो हैं उसका लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उस पर आप क्लिक करोगे तो pdf खुल जाएगी, ठीक है। वहाँ पर भी आप मेक पेमेंट करके कर सकते हो। वैसे तो मैं चैप्टर वाइज भी Most Important Question की वीडियो अपलोड करूँगा, बट वो आपके लिए थोड़ा अगर कॉस्टली लगता है तो ये सबसे बढ़िया है, सबसे बढ़िया है कि एक ही pdf के अंदर सारे के सारे क्वेश्चन दे रखे हैं आपको, ठीक है। चलो पार्ट में है, ठीक है, ये भी बता दूँ मैं आपको। तो और चैप्टर नंबर टू के मतलब जितने भी pdf के Most Important Question का लिंक होगा ना, सबका नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। दोबारा से बोल रहा हूँ, एक भी क्वेश्चन छोड़ने की गलती मत करना और आंसर इसी में से लर्न करने हैं बच्चे, ठीक है। आधा मार्क्स भी नहीं कटना चाहिए। ऐसा ना हो कि मैं मतलब जब मैं लाइव ले रहा हूँ एग्जाम के बाद तो बच्चों का कमेंट आए कि सर हम करके आ गए हैं, पाँच में से तो चार आई मिल ही जाएंगे, इतना लिख के आया हूँ। ऐसा नहीं सुनना, सुनना मेरे को, ठीक है बच्चे। चलो चलो आगे आ जाते हैं। और फीस भरना मत भूलना, एक फ़ीस हमारी ये भी है कि लाइक कर देना, ठीक है, लाइक कर देना और कमेंट कर देना बढ़िया सा। चलो जी आ जाते हैं हमारे क्वेश्चन नंबर सेवन पे कि what is the style and the procedure of function of constituent assembly, के जो हमारा Constitution है, है ना, वो मतलब कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली है वो कैसे काम करती थी, उसका फंक्शन बताना है और प्रोसीजर बना, बताना है आपको। तो पहले तो मैं आपको बता दूं, हमारा जो Constitution है वो प्रिंसिपल ऑफ डेलिब्रेशन पे चलता था, यानी हर चीज़ पर बात होती थी, बहस होती थी, बहस होने के बाद वोटिंग होती थी और वोटिंग होने के बाद है ना उस चीज़ को तभी Constitution में डाला, डाला जाता था जब सब, सब लोग जो हैं उस Constitution के उस प्रोविज़न को लेकर खुश हों। अगर खुश नहीं भी होते थे, कुछ लोग खुश नहीं होते थे तो वोटिंग करवाते थे। ये प्रोसीजर हम अपनाते थे। और मैं आपको बता दूं, बहुत सारे अलग-अलग नेता जैसे जवाहरलाल नेहरू, राजेंद्र प्रसाद, सद-, जवाहरलाल नेहरू की सरदार वल्लभ भाई पटेल और राजेंद्र प्रसाद से बिल्कुल नहीं बनती थी, ठीक है। जवाहरलाल नेहरू की बी आर अंबेडकर से नहीं बनती थी, है ना, तो सरदार वल्लभ भाई पटेल की बी आर अंबेडकर से नहीं, तो की नहीं बनती, मतलब इन सबकी एक दूसरे से बिल्कुल नहीं बनती थी। फिर भी ये लोग सारे के सारे साथ आए, ठीक है, इन्होंने बहस करी, जो चीज़ उनको अच्छी लगती थी वो उन्होंने अच्छी उतारी, ठीक है। मतलब इन्होंने अपना पर्सनल जो खुन्नस थी ना, है ना, हिंदी में एक महंगा वर्ड है खुन्नस, ये सुना होगा आपने अगर दिल्ली में रहते हो, नहीं रहते तो क्या ही कह सकते हैं, ठीक है। तो अपना, अपना समझ लो खुन्नस मतलब अपना समझ गए आप, है ना। तो वो नहीं निकाली इन्होंने, अपना बेसिकली, अ, Constitution को लेकर साथ में आकर एंटायर सोसाइटी के लिए काम किया, ठीक है। और वही न-, नीचे एक और पॉइंट लिखा होगा कि टोटल 166 मीटिंग हुई है। ओके जी, तो I hope आपको सारी की सारी चीज़ें जो है वो चैप्टर नंबर वन के सारे के सारे क्वेश्चन समझ आ गए हों, ठीक है। जो नीचे डिस्क्रिप्शन में आप देखोगे, ऑल तो मैंने सारे के सारे चैप्टर के Most Important Question डाले हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन में चेक करोगे तो वो भी मिल जाएंगे, उनके नोट्स भी मिल जाएंगे, उनके Most Important Question की आपको pdf भी मिल जाएगी, ठीक है। कोई दिक्कत आए तो कमेंट कर देना नीचे मेरे को, ओके, या तो जो नंबर दिया उस पर मैसेज वगैरह कर देना। तो मिलते हैं जी नेक्स्ट वीडियो में, आपको आपके एग्जाम के लिए ऑल द वेरी बेस्ट। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। Thanks for your support, bye bye.